असलाम अलेकुम कैसे हैं सब लोग तो आज हमारा शापीफाई का फोर्थ लेक्चर है जिसमें हम आगे के जो है वो आप्शन स्टडी करेंगे जैसा के कस्तुमर एनलेटिक्स मार्केटिंग डिसकाउंट एप्स वगयरा क्योंकि हमने लास्ट टाइम प्रोडक्ट्स में प्र खेलक्ट्स कैसे बनानी है अगर आपने प्रैक्टिस ही है तो चलें नेक्स चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन है कस्तमर का कस्तमर में भी हमारा इतना काम नहीं होता क्योंकि हम जो ड्वैलपर होते हैं जो स्टॉर बनाते हैं कस्तुमर के लिए तो स्टॉर sixty बस tinha की की कॉश यह option में भी हमारा काम नहीं होता लेकिन इसमें थोड़ा आपको बता देता हूँ analytics में हमें जो है store का overview dashboard नजर आता है जिसमें पता चलता है जी total sale कितने हुई है online store session कितने है कितने लोगों ने visit किया है तो यह सारी चीज़ें यहां analytics में हमें देखने को मिलती है इसके नीचे आ जाता है report report में वही चीज़ आ जाती है जी sale कितने हुई है और कितने लोगों ने store visit किया तो पांच लोगों ने visit किया last 30 days में पांच लोग कौन है मतलब हम ही है मैं नहीं open किया बार बार इसको तो इस तरह से मैं नहीं देखा है और इससे नीचे आ जाता है live view live view में हमें बताते हैं जी कितने visitor live अभी इस वक्त देख रहे हैं store को ठीक है और दुनिया में किस जगह से देख रहे हैं सारे यहां पर मार्क आ जाएंगे ऐसे कि कौन बंदा कहां से देख रहे हैं जैसा कि अभी हमारी location का मार्क आ गया कि पाकिस्तान से देख रहे हैं तो यह चीजें अनलेटिक्स में देखने को मिलती है इसके नीचे आ जाता है मार्केटिंग मार्केटिंग में क्या होता है मार्केटिंग में कोई कमपेंड चल रही है हमारी मार्केटिंग के रिलेटर तो हमें देखने को मिलती है जैसा कि अभी यह रिसेंट मार्केटिंग campaign ठीक है चल रही है तो यह मतलब आटमेटिकली शाफिफाई की तरफ से ही है यहां इसका स्टेटिस एक्टिव आ रहा है अगर कुछ और marketing campaign भी चल रहे हैं तो वह भी यहां नीचे आ जाएंगी यह भी जो store owner होगा वही मैनेज करेगा हम लोग जो है इसको मैनेज नहीं करेंगे तो इसमें में नीचे कुछ चीज़ें हैं ठीक है campaign के हवाले से आप लोग देख लीजिएगा और इससे नीचे आ जाता है डिसकाउंट डिसकाउंट जो है वो जरूरी है क्योंकि आपको customer बोलेंगे जी मैंने discount code सेट करना है अपने customer को मैं चाहता हूं कि discount दूँ तो वो आपसे बोलेगा के मुझे discount सेट करके दें तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर दो किसम के हमें discount देखने को मिलते हैं option एक है discount codes एक है automatic discount automatic discount कॉंट्स है अटोमेटिक में वो डिसकाउंट आते हैं जिसमें हम क्या देता हैं 30% discount इसमें यह है कि आप automatic discount क्रियेट करेंगे तो वो 30% या 20% 10% जो आप सेट करोगे वो तमाम प्रड़क्स पे या specific collection पे वो discount सब customer के लिए available होगा ठीक है और discount code में क्या होता है discount code में आप specific एक code generate करते हो और वो code आप जिने चाहे send कर सकते हैं या अपने site में mention कर सकते हैं जब लोग कोई चीज purchase करने लगेंगे तो वहां option आएगा कि आप जो है अपना discount code put करें तो आपको इतने percent discount मिलेगा जो आप set करोगे ऐसे समय नहीं आएगी मैं आपको करके दिखाता हूँ तो अभी हम discount codes पे click करके यहां create discount code करते हैं यहां लिखा रहे हैं जिसकाउंट कोड का option है कोई भी आप जो है discount code लिख लें जैसा करके अभी इद आ रही है तो suppose कर लें इद आ रही है तो इद का discount हमने सेट करना तो ऐसे करके आप लेख लेंगे इद सेल 123 यह एक discount code हमारा बन चुक है आप कोई भी put कर सकते हैं यहां पर या customer आपको बताएगा कि यह आप सेट करें अच्छा नीचे discount की types आ जाती है types कौन कौन सी है percentage है fixed amount है और free shipping है by x get y ठीक है इसमें अभी percentage क्या है percentage आपने अगर discount में देने तो यहां आप mention कर देंगी जी मैं 30% percentage देना चाहता हूं discount के तोर पर जो बंदा यह code put करेगा उसे अगर आपने discount परसंटेज नहीं सेट करनी fixed amount चाहते हैं तो यहां पर fixed amount add कर सकते हैं जी मैं 10 रुपे discount देना चाहता हूं जो बंदा मतलब यह code put करेगा and पे checkout पे या free shipping shipping क्या होता है मतलब discount कैसे हो सकता है के delivery charges नहीं होंगे उसके free जो है product दी जाएगी उस बंदे को क्योंकि अक्सर आपने देखो कि आप कोई चीज मंगवाते हैं TCS से या DHL वगरा से तो आप से delivery charges लेते हैं तो free shipping भी discount है वो आपसे मतलब charges नहीं charge करेंगे आपको free में product जो है driver करेंगे उसके बाद आजता है yx get y ठीक है यह होता है जी जो है आपने एक चीज अगर purchase की है तो आपको दूसरे साथ free दी जाए तो यह discount इस तरह से work करता है और इसके नीचे इसके कुछ option है जो मजीद discuss करेंगे अच्छा नीचे यहां customer buy लिखा हुआ है कि जो आप buy one get one दे रहे हैं वो उसकी कुछ condition है minimum quantity of item कितनी quantity वो purchase करेंगे तो फिर आप उसको एक जो है free साथ देंगे या minimum purchase amount यहां क्लिक करेंगे तो minimum purchase amount अगर वो बंदा जी कितनी कहलें जी 15,000 की खरिदारी करता है तो फिर उसको एक चीज साथ free दी जाएगी या minimum item में से कहलें जी वो अगर बंदा कोई तीन चीजें प्रतेज करता है उसको एक जो है साथ चीज फ्री दी जाएगी तो यहां आ जाता है any item from मतलब आप जो है एक specific collection select कर सकते हैं कि किस collection पर आपने देना है discount तो यहां अगर मैंने collection select किया तो यहां नीचे ब्रोड पर क्लिक करेंगे तो तुमाम collection जितनी हमने बनाई होंगी वो सारी show होंगी हमें यहां पर तो यहां से हम choose कर लेंगे कि हमने किस collection पर discount देना है ठीक है अगर आप एक सिर्फ प्रोड़क्ट पर discount देना चाहते हैं तो यहां से specific product पर click करेंगे तो मारे store में जितनी प्रोड़क्ट से होंगी वो आपको show होंगी सारी हमने एक product एड़ की थी half sleeve टी-shirt के नाम से और उसके कुछ variance दे ठीक है तो यहां click करेंगे तो total variance के मतलब हम सब variance पर discount देना चाहते हैं अगर हम मतलब challenge सिर्फ small पर discount देना चाहते हैं medium और large पर नहीं दे रहे तो आप उन्हें select नहीं करें ठीक है इस तरह से यह work करता है अच्छा जी तो यह चारों option इस तरह से work करते हैं अगर किसी को ना समझ आए तो मुझे comment section में पूछ सकता है तो हम जो है फिलाल percentage पे discount देते हैं percentage के साब से 30% दे रहे हैं यह 50% कह लें ठीक है 50% discount दे रहे हैं किन पे all products पे दे रहे हैं यहां से आप अगर किसी एक collection पे देन वाले जो मंदा मेंड टी-shirt purchase करेगा उसी को जो है वो मिले तो यहां से सर्फ मेंड टी-shirt आप select कर लें या सिरफ आप women dresses पर देना चाहते हैं या दो तीन पर देना चाहते हैं collection पर इस पर से आप select कर सकते हैं ठीक है वो यहां पर आ जाएंगी तो all products पर लिखेंगे तो जितनी भी हमारे store में products होंगी सब पर discount मिलेगा customers को जो भी buy करेंगे तो यहां नीचे फिर वो यह option है specific products का यहां से आप specific products select कर सकते हैं तो इससे नीचे चलते हैं all products पर हम click कर देते हैं तो minimum requirements आ जाता है नीचे option तो requirement आप क्या रहां चाहते हैं none कर दें तो कोई requirement नी customer के लिए या फिर minimum purchase amount पर आप देना चाहते हैं discount यहां लिख दें जी कोई बंदा अगर 2000 की shopping करता है तो उससे 20% discount मिलेगा ठीक है तो उसको 50% discount मिलेगा तो अगर आप यह requirement add करना चाहते हैं आपका customer कहता है जी मुझे requirement add कर दें कि minimum purchase पर हम 50% discount देंगे या minimum items पर देंगे तो आप उसे set कर दें नहीं तो यहां none पे click करके next पे चलते हैं उससे नहीं चाहता है customer eligibility तो यहां option है everyone का मतलब है कि हर किसी को discount आप देना चाहते हैं या specific groups of customer तो जब आपके store पे काफी order आ रहे हैं तो आप उन customer के कुछ group बना सकते हैं तो ठीक है यहां अगर group पे click करेंगे तो यहां से आप browse करके group को discount दे सकते हैं या आपके email subscriber होते हैं उनको देना चाहते हैं या सिरफ new customer को देना चाहते हैं या returning customer को देना चाहते हैं तो इस तरह से आप कोई भी group select कर सकते हैं यहां से जैसा कि मैं चाहता हूँ जी email subscriber जो हैं हमारे website के उनको मिले या जितने भी new customer आ रहे हैं सिरफ हमारी website उनको मिले या जितने returning customer हैं उनको मिल तो यहां नीचे आ जाता है specific customer specific customer की कोई मतलब जितने भी आप के customer है उनकी list में से कोई आप एक दो choose कर लो तो उन्हें मिलेगा ठीक है अभी यहां पर कोई भी customer नहीं है store का पर में वह लिस्ट नहीं हो रही नीचे आ जाती है जी usage limit ठीक है usage limit में क्या है limit number of item this discount can be used in total यहां आप limit set कर सकते हो कि कितनी दफ़ा यह discount जो है code use हो उसके बाद automatically off हो जाए मैं यहां लेख देता हूं 50 times अगर पचास दफ़ा यह discount code वर्क करेगा तो उसके बाद automatically यह वर्क करना छोड़ देगा ठीक है तो पचास कस्टमर को जैसके हम कह सकते हैं हमारे पहले 50 customers को हम 50% discount देंगे तो जब वह 50 customer पूरे होते जाएंगे तब ही यह discount code वर्क करना बंद कर देगा उसके निचा आयता है limit to one use per customer तो यहां पर प्लिक कर देंगे तो एक customer सिर्फ एक दफ़ा डिसकाउंट ले सकेगा वो दूसरी दफ़ा ट्राइगा तो उसको डिसकाउंट नहीं मिलेगा ठीक है यहां से आप limit set कर सकते हैं के बाद नीचे आजाता है date ठीक है आप start date किस date से आप discount start करना चाहते हैं ठीक है नीचे आजाता है time और यहां से set and date भी आप कर सकते हैं किस date पर automatically discount जो है आफ हो जाए तो यहां मैं save discount यह सारी setting करने के बाद save discount पे click कर दूँगा तो यहां से कह रहे हैं जी आपने specific customer पे किया तो कोई एक customer आप select करें तो पिर ही हो सकता है तो यहां हम everyone पर कर देते हैं जी हर एक को discount मिले तो अभी हमारा discount code create हो चुक है ठीक है तो यह discount code है हमारा और यहां से इसका status active आ चुक है तो इसको हम देखने के लिए क्या करेंगे store के front पे जाएंगे और किसी एक product पे जाके add to card करते हैं यहां से check out sorry open नहीं हो सकेगा गो कहरें जी आप जो है check out की तरफ नहीं जा सकते पहले plan pick करें इसका हमारा Shopify का plan choose करें फिर आप जो है buy कर सकते हैं या sell कर सकते हैं तो यह मैं किसी और website customer की website में आपको integrate करके check करवा दूंगा no issue ठीक है बस जो main चीज सी वह समझना था किस तरह से discount code work करता है तो same इसी तरह automatic discount भी create किया जाता है ठीक है वह option है इसमें भी ठीक है सारे तो इसको भी आप जो है create करना तो यह automatic discount code में क्या फ़रक है automatic जो है वह discount जैसे 30% discount है और वो हर किसी को मिलेगा तो discount code सिर्फ जो बंदा code put करेगा उसी को मिलेगा यह में difference होड़ा सा तो इससे नीचे आ जाता है apps apps क्या होता है apps Shopify website में कुछ apps add की जाती है जो के help करती है फीचर कुछ specific features add करने में काफी चीज़ें जो Shopify में अवेलेबल नहीं होती थीम्स वगारा में तो हम क्या करते हैं वह apps में जाके हम लोग जो है apps इंस्टाल करते हैं और उस apps के थूरू हमें वह feature मिलते हैं Shopify स्टोर में तो यहां बहुत सारी apps हैं Shopify में तो फिलाल मैं कोई एक आपको इस्टाल करके चेक करवाता हूँ कि यह किस तरह वर्क करती है ताइमर के नाम से कोई app ढूंडते हैं जिससे हमें countdown timer मिलेगा हमारे जो है product page पे तो जिस app के इच्छे reviews होंगे आप वो कोई एक app चूज कर सकते हो याद रहे कि यहां free plan available हो या वो app free हो क्योंकि paid apps होती है तो वो वर्क नहीं करेंगी जब तक आप पे नहीं करते हैं उनका तो एप इंस्टाल करेंगे add app पे click करके यहां से फिर इंस्टाल एप एक लिक करेंगे यहां लिखा रहे हैं यहां लिखा रहे हैं यहां करते हैं क्लिक तो यहां कुछ option दे रहे हैं कल बगरा के किस तरह का आप जो है create करना चाहते हैं क्या का चीज़े add हो उसमें तो यहां से हम check कर लेते हैं कॉंटेंट है आप क्या नेम देना चाहते हैं उसका ठीक है तो हम countdown timer बार कर देते हैं सिर्फ message alert क्या है our anniversary sale will end 30% off for all orders ठीक है बटन बगरा है सारी चीज़ें आप read कर लेना तो end page पे जाके save करते हैं हम लोग और check करते हैं यह integrate हुआ है या नहीं front store जाकर देखते हैं product page पे चलते हैं sorry यह product page का नहीं था यह उनने front पे शोकर वाजिया हमें timer यह आप देख सकते हैं हमने जो integrate किया वो timer बार थी तो इसलिए उनने जो है वो वहां पे integrate है देख लें के timer बार थी इसलिए उनने यहां पे integrate किया है वो लेकिन इसी तरह से दूसरा कोई और टाइमर आप जो एप चेक करेंगे वो आपकी product page पे वर्क करेगी तो क्यूंकि बहुत ज़दा एप्स होती हैं कोई भी आप जो है different try कर सकते हैं तो तब हम काफी ज़दा एप यूज़ करेंगे और उसके बारे में आपको बताया जाएगा तो मेरे ख्याल में आज का lecture इतनी काफी है तो इन्शाला next lecture में हम start करने वाले हैं themes और website related और यहां यहां यह हम design करेंगे complete website यहां पे banner वगयरा pictures या images वगयरा लगा के इसको complete website की design करेंगे next lecture में तो तब तक के लिए लाहाफीज मिलते हैं इन्शाला next lecture में